नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका स्टडी फॉर civil services में। वीडियो को पूरा देखिए, कोई भी आपका फीडबैक है, कोई सजेशन है, तुरंत वीडियो में कमेंट करके जरूर बताइए। अच्छा लगे तो वीडियो लाइक जरूर कर लीजिए और ऐसे वीडियो लगातार फ्री में पाने के लिए चैनल को तुरंत सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन को जरूर टैप कर लीजिए ताकि आगे भी सारे वीडियो आपको मिलते रहे। YouTube में फॉलो करते हैं तो प्लीज ये वाला फ्री टेलीग्राम चैनल जरूर ज्वाइन कर लीजिएगा। सारे नोटिफिकेशन, सारे अपडेट यहीं पे आते हैं, ध्यान रखिएगा। स्टडी फॉर civil services का कोई भी पेड ग्रुप अगर आपको ज्वाइन करना है तो सिर्फ eight five six four double eight zero five zero nine six nine six zero six zero eight nine seven five two three eight six four four five five यही नंबर है हमारे सिर्फ, जहां पे कॉल या व्हाट्सएप कर सकते हैं। इंस्टाग्राम पे हमारा पेज जरूर फॉलो कर लीजिएगा, study for civil dot services है। ट्विटर पे हमको जरूर फॉलो कर लीजिएगा, at the rate study for civils है।
नमस्कार दोस्तों, आप सभी का स्वागत है स्टडी फॉर exams में। दोस्तों, यह सामान्य अध्ययन के क्विक रिवीजन सीरीज का चौथा वीडियो है। इससे पूर्व तीन वीडियो आ चुके हैं और उसमें भी कुछ मोस्ट इंपॉर्टेंट टॉपिक जो है वो कवर हो चुके हैं। जो लोग इससे पूर्व के वीडियो ना देखे हैं वो लोग वीडियो देख सकते हैं। इस वीडियो में आज हम लोग ज्योग्राफी के मोस्ट इंपॉर्टेंट कई टॉपिक जो है इसके माध्यम से कवर करेंगे, जहां से आयोग जो है मैक्सिमम प्रश्न पूछता है। और यह वीडियो आपके आगामी exam UPSC R O R O, UPPSC prelims और उत्तर प्रदेश पुलिस जो भर्ती चल, चल रही है उसके लिए काफ़ी बेनिफिशियल साबित होगा। तो आइए हम लोग वीडियो शुरू करते हैं। सबसे पहले देखते हैं हम लोग क्षेत्रफल दृष्टि से भारत सबसे बड़ा राज्य कौन-कौन से हैं। सबसे बड़ा जो राज्य भारत का क्षेत्रफल दृष्टि से वह राजस्थान है और यह कुल देश के क्षेत्रफल का दस दशमलव चार एक परसेंट है। दूसरा स्थान आपका मध्य प्रदेश का है और यह कुल भारत कुल क्षेत्रफल का नौ दशमलव तीन सात परसेंट है। और इसे थोड़ा सा कम जो है तीसरे स्थान पर आपका आता है महाराष्ट्र। इसका जो कुल क्षेत्रफल है वो कुल भारत क्षेत्रफल का नौ दशमलव तीन छः परसेंटेज है। और चौथे स्थान पर हम अपने अर्थात उत्तर प्रदेश है। उत्तर प्रदेश का जो स्थान है वह चौथा है और इसका क्षेत्रफल है कुल देश के क्षेत्रफल का सात दशमलव तीन परसेंट है। तो क्षेत्रफल से देखा जाए तो भारत जो सबसे बड़ा राज्य है वो आपका राजस्थान है। राजस्थान पहले पर है, मध्य प्रदेश दूसरे स्थान पर है, महाराष्ट्र तीसरे पर और अपना उत्तर प्रदेश जो है वो चौथे स्थान पर है। अगर यहीं पे प्रश्न इस प्रकार से रहता, पूछा जाए आपकी परीक्षा में कि जनसंख्या के दृष्टि सबसे बड़ा राज्य कौन सा है, तो आपका उत्तर प्रदेश है। जनसंख्या के दृष्टि से जो है उत्तर प्रदेश पहले स्थान पर है। अब हो गई सबसे बड़े राज्यों की, अब चर्चा हो जाए छोटे राज्यों की। क्षेत्रफल दृष्टि से भारत जो सबसे छोटा राज्य है वो आपका गोवा है। गोवा पहले स्थान पर है, दूसरे स्थान पर आपका सिक्किम है और तीसरे स्थान पर आपका त्रिपुरा है। तो यह तो क्षेत्रफल दृष्टि से देखा जाए। अगर जनसंख्या की दृष्टि से देखा जाए तो जनसंख्या की दृष्टि जो सबसे छोटा जो आपका राज्य है वो आपका सिक्किम है। सिक्किम जो है जनसंख्या की दृष्टि से सबसे छोटा राज्य है। भारत के वर्तमान में आठ केंद्र शासित प्रदेश हैं। प्रश्न यहाँ पर सबसे मोस्ट इंपॉर्टेंट जो बनता है कि सबसे एरिया के हिसाब से सबसे बड़ा केंद्र शासित प्रदेश कौन सा है और सबसे छोटा कौन सा है, तो इसीलिए सबको हम लोग देख लेते हैं। आठ जो केंद्र शासित प्रदेश है उनमें अंडमान निकोबार, चंडीगढ़, दादर नगर हवेली एवं दमन व दीव, दिल्ली, लक्षद्वीप, पुदुचेरी, जम्मू कश्मीर और लद्दाख है। इसकी राजधानी देख लेते हैं। अंडमान निकोबार की पोर्ट ब्लेयर है, चंडीगढ़ की चंडीगढ़ है, दादर, दादरा व नगर हवेली एवं दमन और दीव की जो राजधानी आपकी दमन है, दिल्ली की दिल्ली है, लक्षद्वीप की कवरत्ती, पुदुचेरी की पुदुचेरी है, जम्मू कश्मीर की श्रीनगर है और लद्दाख की आपकी लेह है। क्षेत्रफल में देखा जाए तो क्षेत्रफल में अंडमान निकोबार की आठ हज़ार दो सौ उनचास वर्ग किलोमीटर है, फिर एक चौदह वर्ग किलोमीटर आपका चंडीगढ़ का है, छः सौ तीन वर्ग किलोमीटर ये दादरा नगर हवेली दमन दीव की है, दिल्ली की चौदह सौ तिरासी वर्ग किलोमीटर है। लक्षद्वीप जो है ये सभी केंद्र शासित प्रदेशों में सबसे छोटा है, सबसे छोटा जो है आपका लक्षद्वीप है। पुदुचेरी की चार सौ बयानवे वर्ग किलोमीटर क्षेत्रफल है, पचपन हज़ार पाँच सौ अड़तीस वर्ग किलोमीटर आपके जम्मू कश्मीर की है और सभी केंद्र शासित प्रदेशों में जो सबसे बड़ा क्षेत्र है वो आपका लद्दाख का है। लद्दाख जो है ये सभी केंद्र शासित प्रदेशों में इसका जो क्षेत्रफल है सबसे अधिक है, एक लाख चौहत्तर हज़ार आठ सौ बावन किलोमीटर इसका क्षेत्रफल है। तो सबसे छोटा जो केंद्र शासित प्रदेश है क्षेत्रफल जिससे वो आपका लक्षद्वीप है और सबसे बड़ा आपका लद्दाख है। अगर जनसंख्या की दृष्टि से देखा जाए तो सबसे अधिक जनसंख्या जो निवास करती है वो आपके दिल्ली में निवास करती है। दिल्ली में जो है सबसे अधिक जनसंख्या निवास करती है केंद्र शासित प्रदेशों में देखा जाए तो। भारत के टोटल जो है कितने तटीय राज्य हैं? तो टोटल जो तटीय राज्य आपके नौ तटीय राज्य हैं। इनमें कौन कौन शामिल है? इनमें आपका गुजरात है, महाराष्ट्र है, गोवा है, कर्नाटक है, केरल है, तमिलनाडु, आंध्र प्रदेश, ओडिशा और पश्चिम बंगाल। टोटल जो है नौ तटीय राज्य है। आयोग जब पेपर टफ बनाता है तो इनके आरोही अवरोही क्रम में सजाने को देता है, तो इसलिए जो है जरूरी है आपको सबसे बड़ा सबसे छोटा याद रखें। आयोग जब पेपर का लेवल बढ़ाता है तो आपके आरोही अवरोही क्रम में, आरोही अवरोही क्रम में भी सजाने को दे सकता है। तो गुजरात जो है सभी राज्यों की तटरेखाओं में देखा जाए सबसे अधिक जो लंबी तटरेखा आपके गुजरात की है। टोटल जो है बारह सौ चौदह दशमलव सात किलोमीटर जो है गुजरात की तटरेखा है और यह सभी राज्यों में जो है सबसे लंबी तटरेखा वाला राज्य है। आंध्र प्रदेश में दूसरे स्थान पर आता है, यह लगभग नौ सौ तिहत्तर दशमलव सात किलोमीटर जो है तटीय क्षेत्र इसके अंतर्गत आता है। तीसरे स्थान पर आपका तमिलनाडु, यह नौ सौ छः दशमलव नौ किलोमीटर आता है और इसके जो तटीय भाग होते हैं उसे कोरोमंडल तट के नाम से जाना जाता है। यहाँ से भी प्रश्न कई बार परीक्षा में पूछता रहता है। तो तमिलनाडु के जो तट है उसे कोरोमंडल का नाम जाना जाता है। चौथा स्थान पर आपका छः सौ बावन दशमलव छः किलोमीटर साथ महाराष्ट्र आता है और इसके जो तट कहा जाता है कोंकण तट कहा जाता है महाराष्ट्र। केरल का जो तटीय क्षेत्र है उसे मालाबार के नाम से जाना जाता है और यह जो है पाँचवें स्थान पर आता है पाँच सौ उनहत्तर दशमलव सात किलोमीटर क्षेत्र के साथ। उड़ीसा का चार सौ छिहत्तर दशमलव चार किलोमीटर आता है और इसके तटीय मैदान को हेक्सा डेल्टाई क्षेत्र या छह नदियों का उपहार कहा जाता है। इसी प्रकार से केरल का मालाबार, महाराष्ट्र में कोंकण तट, कोरमंडल आपके तमिलनाडु में कहा जाता है।
कर्नाटक का जो क्षेत्र आता है वो 280 किलोमीटर आता है और इसके तटरेखा को कनारा के नाम से जाना जाता है और यह जो क्षेत्र है यह अरब सागर किनारे तक जो है फैला हुआ है। यह तो हो गया। और आपका गोवा, दमन और दीव को मिलाकर जो है एक सौ साठ दशमलव पाँच किलोमीटर का क्षेत्रफल आता है। और भारत का जो है गोवा वर्ष उन्नीस सौ इकसठ से गोवा, दमन और दीव जो है एक केंद्र शासित प्रदेश का हिस्सा रहे हैं भारत के। और यह तीनों स्थान जो है महाराष्ट्र और गुजरात के निकट पश्चिमी तटीय क्षेत्र पर जो है स्थित हैं। पश्चिम बंगाल का जो क्षेत्रफल टोटल क्षेत्र जो आता है वो आपका एक सौ सत्तावन दशमलव पाँच किलोमीटर आता है। पश्चिम बंगाल का तटीय मैदान पूर्वी, पूर्व मेदिनीपुर और दक्षिण चौबीस परगना जिलों में स्थित है। और केंद्र शासित प्रदेश की बात की जाए, अब तक नौ राज्य हो चुके हैं और उनमें जो है सबसे बड़ी जो तटरेखा वाला जो राज्य रहा वो आपका गुजरात रहा है। केंद्र शासित प्रदेशों में पुडुचेरी की जो क्षेत्र है वह टोटल तीस दशमलव छः किलोमीटर है और केंद्र शासित प्रदेशों की जो तटरेखा देखा जाए तो उनमें पुडुचेरी की जो तटरेखा है वह सबसे छोटी है। लक्षद्वीप का एक सौ बत्तीस किलोमीटर क्षेत्र आता है और सबसे लंबी तटरेखा जो आती है केंद्र शासित प्रदेशों में वह अंडमान और निकोबार द्वीप समूह की आती है। टोटल जो है उन्नीस सौ बासठ किलोमीटर क्षेत्र आता है और यह सभी केंद्र शासित प्रदेशों में जो है सबसे लंबी है। तो टोटल जो भारत का कुल तटीय जो लंबाई है वो पचहत्तर सौ सोलह दशमलव छः किलोमीटर जो है वो कुल तटरेखा की लंबाई है। अगला जो टॉपिक है भारत के प्रमुख पर्वतीय दर्रे। यहाँ से प्रश्न परीक्षा में बार बार पूछता है, काफ़ी कन्फ्यूजन रहता है, इसको हम लोग इसका क्विक रिवीजन कर लेंगे। रोहतांग जो दर्रा है ऊंचाई कभी पूछता नहीं, इंपॉर्टेंट उतना है नहीं आपके लिए। रोहतांग दर्रा आपके हिमाचल प्रदेश में है और यह जो है हिमाचल प्रदेश के कुल्लू, लाहौल और स्पीति घाटी को जोड़ता है। तुजू दर्रा ये आपके मणिपुर में है और यह जो है दक्षिण पूर्व में म्यांमार की सीमा पर स्थित है। मणिपुर के दक्षिण पूर्व में स्थित है और म्यांमार की सीमा पर स्थित है और इसी दर्रे से को जो है म्यांमार जाया जाता है। जोजिला दर्रा ये आपके लद्दाख में स्थित है और यह जो है लेह और श्रीनगर को जोड़ता है। जोजिला दर्रा जो है यह लद्दाख के कार-, कारगिल जिले में है और यह लेह और श्रीनगर को जोड़ता है। दिहांग दर्रा आपके अरुणाचल प्रदेश में है। अरुणाचल प्रदेश को मांडले जो म्यांमार में है उसके लिए जोड़ता है। दिफू दर्रा आपके अरुणाचल प्रदेश के पूर्व में स्थित है, यह भी म्यांमार से जोड़ता है अरुणाचल प्रदेश को। खारदुंगला दर्रा यह लद्दाख क्षेत्र के लेह के पास स्थित है। यह जो है लेह को सियाचिन हिमनद को हिमनद से जो है ये जोड़ता है। लेखा पानी दर्रा यह भी अरुणाचल प्रदेश में स्थित है और यह भी अरुणाचल प्रदेश को म्यांमार से जोड़ता है। लिपुलेख दर्रा यह आपके उत्तराखंड में स्थित है, उत्तराखंड को तिब्बत से जोड़ता है और मानसरोवर झील की जो यात्रा होती है उसमें सहायक होता है। माना दर्रा भी यह महान हिमालय में स्थित है और यह जो है उत्तराखंड को तिब्बत से जोड़ता है। कभी-कभी परीक्षा में प्रश्न सीधे पूछता है कि इस दर्रा की विशेषता क्या है? जैसे अरुणाचल प्रदेश को म्यांमार से कौन सा दर्रा जोड़ता है, तो उसमें ऑप्शन देगा, उसमें आपको ऑप्शन के हिसाब से आपको सही विकल्प का चयन करना होता है। नाथुला जो दर्रा है आपके सिक्किम में स्थित है और यह जो है भारत चीनी सीमा पर स्थित है और यह प्राचीन जो सिल्क रोड था उसी का एक हिस्सा है। यह भारत और चीन के बीच तीन व्यापारिक सीमा चौकियों में से एक है और उन्नीस सौ बासठ के युद्ध के बाद जो है यह पुनः वर्ष 2006 में खोला गया है। थाल घाट जो है ये आपके महाराष्ट्र में स्थित है और यह जो है पश्चिमी घाट जिसे सह्याद्रि के नाम जानते हैं में स्थित है और इससे होकर मुंबई कोलकाता मार्ग गुजरता है और यह मुंबई को नासिक से जोड़ता है। तो मुंबई को नासिक जोड़ने वाला जो दर्रा आपका है वह थाल घाट दर्रा है और यह आपके महाराष्ट्र में है, स्थित है। नीति दर्रा आपके उत्तराखंड में स्थित है और यह जो है उत्तराखंड को तिब्बत से जोड़ता है। पीर पंजाल ये आपके जम्मू कश्मीर में स्थित है। भोर घाट आपके महाराष्ट्र में स्थित है और यह जो है पूना को मुंबई से जोड़ता है। भोर घाट दर्रा यह आपके महाराष्ट्र में स्थित है। बोमडिला दर्रा आपके अरुणाचल प्रदेश में स्थित है और यह जो है अरुणाचल प्रदेश को लासा तिब्बत की राजधानी को जोड़ता है बोमडिला दर्रा। शिपकिला दर्रा आपके हिमाचल प्रदेश में है और यह भारत चीन की सीमा पर स्थित है और सतलज नदी जो है इसी से होकर बहती है शिपकिला दर्रा से। बनिहाल दर्रा यह पीर पंजाल में एन एच वन ए पर स्थित है और यह आपके जम्मू कश्मीर में स्थित है। इस और यह जो है श्रीनगर को जम्मू से जोड़ता है और इसमें जवाहर सुरंग जो है स्थित है और जिसका उद्घाटन वर्ष 1956 में हुआ था जवाहर सुरंग का। यह जो है बनिहाल दर्रे में स्थित है। बुर्जिल दर्रा यह आपके श्रीनगर से किशन गंगा घाटी को जो है जोड़ता है और यह जम्मू कश्मीर में स्थित है। यह कश्मीर घाटी को लद्दाख के देवसाई मैदान को जोड़ता है। बड़ा लाचा दर्रा आपके हिमाचल प्रदेश में स्थित है। यह मनाली और लेह को जोड़ता है। पालघाट दर्रा यह भारत के मध्य केरल राज्य में स्थित है और यह जो है केरल को तमिलनाडु तथा कर्नाटक से जोड़ता है पालघाट दर्रा। शिपकिला दर्रा आपके हिमाचल प्रदेश में स्थित है और यह भारत के हिमाचल प्रदेश के किन्नौर जिलों को तिब्बत के नागरी विभाग के जांदा जिलों को जोड़ता है। शिपकिला दर्रा जो है आपके हिमाचल प्रदेश में है। इसमें मेन सिर्फ आप जानिए कि दर्रा कौन सा है और कहाँ पर स्थित है। उमलिंग दर्रा ये आपके लद्दाख में स्थित है और अभी हाल ही में जो है विश्व की सबसे ऊंची मोटर योग्य जो है सड़क बनाई गई है उमलिंगा दर्रा, यह आपके लद्दाख में स्थित है। आगे बढ़ने से पहले आपको बताना चाहता हूँ यूपी पीसीएस प्रीलिम्स 2024 के प्रीलिम्स का हमारा क्रैश कोर्स शुरू किया गया है दोनों भाषाओं में और यह आपका 5 जनवरी से शुरू किया गया है।
हमारे जो कोर्स चलाए जा रहे हैं ये कई टाइप के हैं, जिनमें complete study material plus discussion group की जो फीस रखी गई है वह नौ हज़ार रुपये रखी गई है। ओनली टेस्ट सीरीज का जो ग्रुप है ये आपके पैंतीस सौ रुपये का है। विदाउट डिस्कशन जो हमारा ग्रुप है स्टडी मटेरियल के साथ वो आपका पैंसठ सौ रुपये का है। ओनली paid quiz का जो ग्रुप है वो आपका बारह सौ रुपये का। और U P P S C pre, pre 2024 के लिए केवल आठ सौ चवालीस पेज पढ़ के जो है, जिनमें आपका जीएस और करंट अफेयर रहेगा, इस, इस प्रकार का हमारा स्टडी मटेरियल बनाया गया है। आप इसे इतना पढ़ के जो है आप प्रीलिम्स क्वालिफाई कर सकते हैं। और इसकी जो फीस रखी गई वो आपकी तीन हज़ार रुपये जो है इसकी फ़ीस रखी गई है। अगर आप इन सभी पेड कोर्स के बारे में जानकारी चाहते हैं तो ये हमारे दिए गए नंबर है, इस पर कॉल या व्हाट्सएप करके जो है जानकारी प्राप्त कर सकते हैं। पंचप्रयाग, जहाँ से आयोग जो है बार बार परीक्षा में प्रश्न पूछता है। नदी के अवरोही क्रम के अनुसार सबसे पहले आता है विष्णु प्रयाग आता है, फिर नंद प्रयाग आता है, कर्ण प्रयाग आता है, रुद्र प्रयाग आता है और फिर आपका अंत में देव प्रयाग आता है। यह जो है पंचप्रयाग है, काफ़ी बार परीक्षा में पूछता रहता है और काफ़ी कन्फ्यूजन भी होता है। अभी मैं आपके माध्यम से हम आपको दिखाएंगे इसमें विष्णु प्रयाग में जो है अलकनंदा नदी धौलीगंगा से मिलती है, नंद प्रयाग में अलकनंदा नंदाकिनी से मिलती है, कर्ण प्रयाग में अलकनंदा पिंडा नदी से मिलती है, रुद्रप्रयाग में अलकनंदा नदी मंदाकिनी से जाकर मिलती है और देवप्रयाग में अलकनंदा भागीरथी से मिलती है। तो इस प्रकार जो है पंचप्रयाग हो गए। यहाँ मैप के साथ आप लोग समझ पा रहे होंगे, यह आपके अलकनंदा नदी चलती है और यहाँ पे धौली गंगा से मिलती है। तो यह जो स्थान है यह आपका विष्णु प्रयाग है। फिर ये आपके आगे चलती है और यहाँ पे जो है मिलती है अलकनंदा नदी नंदाकिनी से मिलती है और इस जगह को जो कहा जाता है वो आपका नंद प्रयाग के नाम से जाना जाता है। फिर आगे बढ़ती है, यहाँ से पिंडा नदी आती है और यहाँ से मिलती है अलकनंदा में और यह जो जगह होती है उसे कर्ण प्रयाग के नाम से जानते हैं। फिर इधर से नदी आती है आपकी मंदाकिनी और यह अलकनंदा जाके मिलती है तो इसे रुद्रप्रयाग के नाम से जाना जानते हैं हम लोग, रुद्रप्रयाग के नाम जानते हैं। और फिर ये अलकनंदा नदी आगे निकलती है और इधर से भागीरथी नदी आगे मिलती है यहाँ पर। तो यह जो जगह है इसे हम लोग देवप्रयाग के नाम से जानते हैं। तो इस प्रकार जो है अलकनंदा नदी और धौली गंगा का जो संगम संगम है उसे विष्णु प्रयाग से नाम जानते हैं। अलकनंदा और नंदाकिनी नदी की जो संगम है उसे नंदप्रयाग के नाम जानते हैं। अलकनंदा पिंडर का जो संगम क्षेत्र है उसे हम लोग कर्णप्रयाग के नाम जानते हैं। अलकनंदा और मंदाकिनी जहाँ मिलती है उसे हम लोग रुद्रप्रयाग के नाम जानते हैं। और अलकनंदा और भागीरथी का जो संगम का क्षेत्र है उसे हम लोग देवप्रयाग के नाम से जानते हैं। और आगे यह गंगा नाम जानते हैं, बाद में यमुना आपसे मिलती है उत्तर प्रदेश में। भारत कुछ प्रमुख जो जलप्रपात हैं और उन वह किस नदी पर उनको हम लोग देखते हैं।
कुंचिकल जलप्रपात या शिमोगा जगह है, कर्नाटक में है और यह आपके वराही नदी पर स्थित है। कुंचिकल जलप्रपात यह कर्नाटक में है, वराही नदी पर है। दूध सागर जलप्रपात आपके गोवा में है, मांडवी नदी पर है। जोग या गरसोप्पा जलप्रपात ये आपके कर्नाटक में है, शरावती नदी पर है। यह कई बार परीक्षाओं में पूछा गया है, जोग या गरसोप्पा। डुडुमा या मचकुंड ये आपके उड़ीसा में स्थित है, मचकुंड नदी है। शिव समुद्रम ये आपके कर्नाटक में, ये आपके कावेरी नदी पर स्थित है, यह भी कई बार परीक्षा में पूछा गया है। हुंडर जलप्रपात यह झारखंड में है, सुवर्ण रेखा नदी पर स्थित है। गोकाक जलप्रपात कर्नाटक में स्थित है और यह घाट प्रभा नदी पर स्थित है। धुआंधार जलप्रपात ये आपके मध्य प्रदेश में स्थित है, नर्मदा नदी पर है। चुलिया जलप्रपात ये आपके राजस्थान में है और ये आपके चंबल नदी पर स्थित है। रजरप्पा जलप्रपात ये आपके झारखंड में स्थित है और यह रजरप्पा, दामोदर और भैरवी नदियों के संगम पर स्थित है। कपिल धारा, दुग्ध धारा जो जलप्रपात है आपके मध्य प्रदेश में है, नर्मदा नदी पर स्थित है। चित्रकूट या चित्रकूट जलप्रपात यह छत्तीसगढ़ में है और यह आपके इंद्रावती नदी पर स्थित है। कुंचिकल जलप्रपात कर्नाटक में है, वराही नदी पर स्थित है और यह जो है भारत का सबसे ऊंचा जलप्रपात है। यह सबसे इंपॉर्टेंट आपकी परीक्षा के लिए है। भारत का जो सबसे ऊंचा जलप्रपात है वो आपका कुंचिकल है, यह वराही नदी पर या कर्नाटक में स्थित है। नोह कलिकाई जलप्रपात ये आपके पूर्वी खासी पहाड़ियों पर स्थित है, यह आपके मेघालय में स्थित है। और इसी प्रकार से एलिफेंट प्रपात यह शिलोंग मेघालय में स्थित है। भारत में नदी बेसिन, भारत में नदी बेसिन किसका क्षेत्रफल सबसे बड़ा है, उससे कम किसका है, इस प्रकार से परीक्षा में प्रश्न पूछता है। तो सबसे बड़ा जो नदी बेसिन है, जो क्षेत्रफल जिसे देखा जाए तो आपका गंगा बेसिन है। गंगा बेसिन जो क्षेत्रफल टोटल जो है आठ, आठ लाख तिरासी, आठ लाख आठ हज़ार तीन सौ चौंतीस दशमलव चार चार वर्ग किलोमीटर जो है क्षेत्रफल है गंगा बेसिन का, जो सभी बेसिनों में सबसे बड़ा है भारत की। सिंधु बेसिन जो क्षेत्रफल है वह चार लाख तिरपन हज़ार नौ सौ इकतीस दशमलव आठ सात वर्ग किलोमीटर क्षेत्रफल है। गोदावरी क्षेत्रफल तीसरे स्थान पर आता है, जिसका क्षेत्रफल तीन लाख दो हज़ार तिरसठ दशमलव नौ तीन वर्ग किलोमीटर इसका क्षेत्रफल है। कृष्णा बेसिन का दो लाख चौवन हज़ार सात सौ तिरालीस दशमलव तीन एक किलोमीटर है, वर्ग किलोमीटर है। इसी प्रकार से ब्रह्मपुत्र का जो बेसिन है वह एक लाख छियासी हज़ार चार सौ इक्कीस दशमलव छः वर्ग किलोमीटर क्षेत्रफल है। महानदी की जो बेसिन है वह एक लाख उनतालीस हज़ार छः सौ उनसठ दशमलव एक पाँच वर्ग किलोमीटर क्षेत्रफल पर फैला हुआ है। और नर्मदा का जो क्षेत्रफल है वह बयानबे हज़ार छः सौ सत्तर दशमलव पाँच एक वर्ग किलोमीटर क्षेत्रफल पर फैला है। तो इस प्रकार जो है भारत में नदी बेसिनों में जो सबसे बड़ा क्षेत्रफल वो आपके गंगा बेसिन जो सबसे बड़ा है, दूसरे स्थान का सिंधु बेसिन है और तीसरे स्थान पर आपका गोदावरी है।
भारत के प्रमुख बांध किस नदी पर जो है, कौन सा बांध और किस राज्य में स्थित है, उसको हम लोग देखेंगे। टिहरी बांध उत्तर, उत्तराखंड में स्थित है और यह आपके भागीरथी नदी पर स्थित है और यह भारत का सबसे ऊंचा बांध है और इसकी जो कुल ऊंचाई है वो दो सौ साठ दशमलव पाँच मीटर इसकी कुल ऊंचाई है। और दूसरा प्रश्न जहाँ पर बार बार परीक्षा पूछता है, हीराकुंड बांध से, यह आपके उड़ीसा में स्थित है और यह भारत सबसे लंबा बांध है और इसकी कुल लम, कुल लंबाई जो है वो पच्चीस दशमलव सात नौ किलोमीटर है और यह महानदी पर स्थित है। हीराकुंड उड़ीसा में स्थित है, सबसे लंबा बांध है और यह आपके महानदी पर स्थित है। इसी प्रकार से भागीरथी बांध जो है ये सबसे ऊंचा बांध, इसकी कुल लंबाई दो सौ दशमलव पाँच मीटर है। और भारत सबसे पुराना जो बांध है वो आपका कावेरी नदी पर कल्लानई बांध है और यह आपके तमिलनाडु के तंजावुर जिले में स्थित है। आइए कुछ इंपॉर्टेंट जो बांध उनको हम लोग देख लेते हैं। तुंगभद्रा बांध ये आपके कर्नाटक में है, तुंगभद्रा नदी पर है। रिहंद बांध ये अपने उत्तर प्रदेश में है, रिहंद नदी पर। मैथन बांध झारखंड में या बाराकर नदी पर स्थित है। कोयना बांध महाराष्ट्र में स्थित है, कोयना नदी पर। मैतूर बांध ये आपके तमिलनाडु में स्थित कावेरी नदी पर। कृष्णराज सागर बांध ये आपके कर्नाटक में है, कावेरी नदी पर स्थित है। इंदिरा सागर बांध ये आपके मध्य प्रदेश में नर्मदा नदी पर है और इसी पर जो है सरदार सरोवर बांध है, लेकिन ये आपके गुजरात में स्थित है, नर्मदा नदी पर। नागार्जुन सागर बांध तेलंगाना में स्थित है, आपके कृष्णा नदी पर। हीराकुंड बांध उड़ीसा में स्थित है, महानदी पर। भाखड़ा नांगल बांध ये आपके पंजाब हिमालय पंजाब हिमाचल प्रदेश की जो है सीमा पर स्थित है और यह आपके सतलज नदी पर स्थित है। भाखड़ा नांगल बांध जो है यह सतलज नदी पर है, यह भी कई बार परीक्षा में पूछा गया है। थीन बांध परियोजना आपके पंजाब में है और यह रावी नदी पर स्थित है। टिहरी बांध आपके उत्तराखंड में भागीरथी पर स्थित है। श्रीशैलम बांध आपके तेलंगाना में है, कृष्णा नदी पर। बगलिहार बांध जम्मू और कश्मीर में स्थित है, यह चिनाब पर स्थित है, यह भी कई बार परीक्षा में पूछा गया है। और सलाल भी कई बार परीक्षा में ये आपके चिनाब नदी पर स्थित है और ये आपके जम्मू कश्मीर पर स्थित है सलाल बांध। पोंग बांध हिमाचल प्रदेश में ब्यास नदी पर है। अलमट्टी बांध कर्नाटक में आपके कृष्णा नदी पर स्थित है। उकाई बांध आपके गुजरात में है, तापी नदी पर स्थित है। तो कुछ इंपॉर्टेंट जो बांध थे उनको हम लोग देख लिए। कुछ भारत के जल विद्युत संयंत्र हैं उनको हम लोग देख लेते हैं। आंध्र प्रदेश में मचकुंड, नागार्जुन सागर, निजाम सागर, सिलेरू और श्रीशैलम जो है जल विद्युत संयंत्र है। बिहार में आपका कोसी है। गुजरात में उकाई, हथमाटी, भद्रा, आकारी मोटा और सरदार सरोवर ये सभी जो है जल विद्युत संयंत्र आपके गुजरात में है। दुलहस्ती, निचली झेलम, सलाल और बगलिहार आपके जम्मू कश्मीर में है। झारखंड में मैथन, पंचेत, बाल पहाड़ा, बोकारो, कोनार, अयार, तिलैया ये सभी झारखंड में है। कर्नाटक में महात्मा गांधी जिसे हम लोग जोग प्रपात के नाम जानते हैं, शिव समुद्रम आपके कावेरी पर है, भद्रा, तुंगभद्रा, कृष्णा सागर, कृष्णा राज सागर जो है ये आपके कर्नाटक में है। इडुक्की बांध, इडुक्की बांध भी है और जल विद्युत संयंत्र भी है। और साबरीगिरी, पेरियार, ये सभी जो आपके केरल में स्थित है। मध्य प्रदेश में जो है जवाहर सागर, प्रताप सागर और तवा, ये सभी जो है मध्य प्रदेश में स्थित है। कोयना और पूर्णा ये आपके महाराष्ट्र में स्थित है। और उत्तर पूर्वी जो राज्य हैं उनमें दिखू, दोयम दोनों नागालैंड में है। गोमती आपका त्रिपुरा में है। लोकटक झील आप लोग जानते ही हैं, ये आपके मणिपुर में है। कोपाली आपके असम में है। खान डोंग तथा किरदम कुलई ये आपके मेघालय में है। सिरलोई और बरावी आपके मिजोरम में है। रंगा नदी आपके आपके अरुणाचल प्रदेश में है। न्यू उमतराऊ ये आपके मेघालय में स्थित है। ओडिशा में हीराकुंड बांध है आपका और इसी पर जो है जल विद्युत परियोजना है आपके महानदी पर है। मणिपुर में लोकटक है, ये आपके इम्फाल में है। पंजाब और हिमाचल प्रदेश में आपका भाखड़ा नांगल परियोजना है आपके, फिर डेहर है, फिर हरिके नाथपा झाखरी है। ये सभी जो है पंजाब और हिमाचल प्रदेश के सीमा पर स्थित है। राजस्थान में राणा प्रताप सागर है, जवाहर सागर है चंबल नदी पर। तमिलनाडु में मेत्तूर और पेरियार है। उत्तराखंड में टिहरी बांध और कोटेश्वर बांध जो भागीरथी पर स्थित है, इसी पर जो है जल विद्युत संयंत्र है। उत्तर प्रदेश में रिहंद, रामगंगा और टोंस है। पंचेत जो है आपके पश्चिम बंगाल में है और तीस्ता बांध जो है ये आपके सिक्किम में है। यहाँ से परीक्षा में प्रश्न जो है बार बार आयोग पूछता है। भारत के कुछ परमाणु ऊर्जा स्टेशन उनको हम लोग देख लेते हैं। तारापुर जो परमाणु ऊर्जा संयंत्र है आपके महाराष्ट्र में स्थित है, इसकी स्थापना उन्नीस सौ उनहत्तर में हुई थी। रावत भाटा राजस्थान में है, उन्नीस सौ बहत्तर में इसकी स्थापना हुई थी। कलपक्कम या तमिलनाडु में स्थित उन्नीस सौ चौरासी में इसकी स्थापना हुई थी। नरौरा जो अपने उत्तर प्रदेश के बुलंदशहर में है, इसकी स्थापना उन्नीस सौ नवासी में हुई थी। काकरापारा ये आपके गुजरात में है, उन्नीस सौ तिरानवे में इसकी स्थापना हुई थी। परीक्षा में सीधे पूछेगा कि कौन सा परमाणु ऊर्जा स्टेशन महाराष्ट्र में स्थित है या कलपक्कम, नरौरा या काकरापार ऐसे दे देगा, वो किस राज्य में स्थित, इस प्रकार से परीक्षा में प्रश्न पूछता है। कहेगा आपके कर्नाटक में स्थित उन्नीस सौ तिरानवे में इसकी स्थापना हुई थी। कुडनकुलम में आपके तमिलनाडु में दो हज़ार दो में इसकी स्थापना हुई थी। जैतपुर आपके महाराष्ट्र में है, इसकी स्थापना दो हज़ार सत्रह में हुई थी। कुछ कुछ परमाणु ऊर्जा स्टेशन है जो प्रस्तावित हैं, जिनमें बारगी चुटका ये आपके मध्य प्रदेश में है, यह भी प्रस्तावित है। कवादा चुटका यह भी मध्य प्रदेश में है। छाया मीठी वृद्धि आपके गुजरात में प्रस्तावित है। कुम्हरिया या गोरखपुर जो है ये हरियाणा वाला है, वहाँ पर यह प्रस्तावित है। इसी प्रकार से माही बांसवाड़ा जो है ये आपके राजस्थान में प्रस्तावित है। तो इस प्रकार जो है ज्योग्राफी के कुछ मोस्ट इंपॉर्टेंट टॉपिक थे जहाँ से आयोग परीक्षा में प्रश्न बार बार पूछता है, हम लोग उसको कवर कर लिए हैं। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।